Hello everyone, welcome to study with smartness. तो दोस्तों आज आपके लिए एक बड़ी अपडेट है जो कि दोस्तों एसएससी के द्वारा जारी की गई है। दोस्तों अभी हाल ही में एसएससी ने एक नोटिस जारी किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि जो आपका एक नई वैकेंसी है जो कि आपका जारी की गई है, इसके लिए जो आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो इसके लिए आपकी जो भी इन्फॉर्मेशन है इस वीडियो में आपको दी जाएगी। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नया हैं तो प्लीज़ एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कौन सी वैकेंसी और आपके लिए जो है क्या अपडेट है। तो एसएससी ने दोस्तों आज जो आपका बीस आठ दो हज़ार बाईस को एक नोटिस जारी किया जिसमें बताया उन्होंने कि stenographer grade C and grade D के जो आपके एग्जामिनेशन है वह आपके फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो अगर आप इसके लिए क्वालिफाइड हैं तो दोस्तों आप इसको ज़रूर भरिए। इसके लिए आपका जो आपकी जो डेट बताई गई है उसके बारे में यदि हम बात करें तो date for submission of online applicants, दोस्तों जो आपको एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने की जो आपकी डेट है वो आपका बीस आठ दो हज़ार बाईस से पाँच नौ दो हज़ार बाईस तक बताई गई है। Last date and time for receipt online जो आपका एप्लीकेशन है वो आपका पाँच नौ तक जो है दोस्तों लास्ट डेट इसमें है, ठीक है। यहाँ पर जो आपका है ऑफलाइन चलान की अभी जो आपकी है वो अभी डेट आपकी पाँच नौ दो हज़ार बाईस है। और जो आपका ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट की जो आपकी डेट है दोस्तों आपका छः नौ दो हज़ार बाईस है। और इसमें जो आपका है चलान जो आपका बैंक के थ्रू यदि आप चलान जमा करना चाहते हैं तो दोस्तों इसके लिए जो आपका नौ जो आपका छः नौ दो हज़ार बाईस है, ठीक है। अगर आपके जो फॉर्म में कुछ गलतियाँ हो जाती हैं तो उसके लिए आपका जो करेक्शन की जो आपकी डेट बताई गई है वो आपका सात नौ दो हज़ार बाईस यहाँ पर बताई गई है। दोस्तों नेक्स्ट यदि हम बात करें कि इस, इसका जो आपका एग्ज़ाम कब होगा तो इसका जो आपका एग्ज़ाम जो आपको बताया गया है वो आपका नवंबर दो हज़ार बाईस तक में इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा कंप्यूटर बेस्ड, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा कि अगर आप इसमें जो आपका है अगर आपसे टाइपिंग के लिए जो आपकी क्वालिफाइड हैं तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए नीचे लिखा हुआ है कि the staff selection commission will held and open competitive computer based examination for recruitment to the post of stenographer grade C और जो आपका है Stenographer Grade D. तो दोस्तों यहाँ पर आप नीचे एक लाइन पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है कि only those candidates who have skills in stenography are eligible to apply, ठीक है। तो अगर आपके पास स्टेनोग्राफी के जो आपका सर्टिफिकेट है तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम इसकी जो आपकी डेट की बात करें दोस्तों, अगर हम जो आपका एज की बात करें तो इसमें आपके लिए एज जो आपकी बताई गई है तो नीचे आपको बताया गया जी हाँ, यहाँ पे आपका बताया गया एज जो आपकी है स्टेनोग्राफर जो आपका सी है यहाँ पर आप 18 से 30 साल की या यदि आपकी एज है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और वहीं हम यदि डी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका डी है 18 से 27 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो एज में रिलैक्सेशन दिया गया है तो उसके बारे में यदि हम बात करें तो जो आपका एस सी एस टी है उसको पाँच साल का दिया गया है, ओ बी सी को तीन साल का, और जो आपका पी डब्ल्यू डी अनरिजर्व्ड है उनको दस साल का, और जो आपका पी डब्ल्यू डी जो है ओ बी सी उसके लिए तेरह साल, और जो आपका एस सी एस टी है दोस्तों उनको पंद्रह साल का यहाँ पर जो है आपको रिजर्व रिलैक्सेशन दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आपका दोस्तों जो आपका एक्स सर्विसमैन है उनको भी यहाँ पर जो तीन साल का दिया गया है और जो डिफेंस में है दोस्तों उनको भी तीन साल का यहाँ पर जो है रिलैक्सेशन मिलेगा। तो दोस्तों आप इसको फटाफट भर दीजिए अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो, ठीक है। तो दोस्तों इसका जो भी आपके अपडेट है इसको मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, तो आप इसको यहाँ पे डाउनलोड कर लीजिएगा और इसको आप पढ़ लीजिएगा जो भी इसकी में जो है कंडीशन दी गई हैं। तो I hope कि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।